हेलो, तो अपन ने पिछले वीडियो में देखा कि जो हाइजेनबर्ग का अनिश्चितता का सिद्धांत की प्रासंगिकता क्या है, उसका क्यों उपयोग किया जाता है, है ना। अब इसको अपने को प्रूफ करना है कि क्या क्या होगा प्रासंगिक हाइजेनबर्ग का अनिश्चितता का सिद्धांत। तो यहाँ पर हाइजेनबर्ग के अनिश्चितता के सिद्धांत के आधार पर देखा था हमने पिछले वीडियो में कि जो किस, किसी भी गतिमान द्रव्यमान है ना, किसी गतिमान द्रव्य कण की सूक्ष्म स्तरीय यदि हम व्याख्या करते हैं, ठीक है, क्या करते हैं, सूक्ष्म स्तरीय व्याख्या करते हैं, तो उस सूक्ष्म स्तरीय व्याख्या करने के लिए वैज्ञानिक किसने, वैज्ञानिक हाइजेनबर्ग ने, वैज्ञानिक किसने, हाइजेनबर्ग ने एक सिद्धांत प्रतिपादित किया जिसको हम क्या कहते हैं, हाइजेनबर्ग का अनिश्चितता का सिद्धांत कहते हैं। और इस हाइजेनबर्ग के अनिश्चितता सिद्धांत के अनुसार क्या होता है, क्या होगा कि सूक्ष्म स्तरीय कणों, सूक्ष्म स्तरीय कणों की किसी क्षण स्थिति और संवेग में क्या होती है, अनिश्चितता होती है, या किसी सूक्ष्म स्तरीय कणों की किसी क्षण स्थिति और संवेग क्या होता है, अनिश्चित होता है। इसे क्या कहते हैं, हाइजेनबर्ग का अनिश्चितता का सिद्धांत कहते हैं, है ना। जैसे यदि स्थिति में त्रुटि यदि कितनी है, डेल एक्स है, कितनी है, डेल एक्स है, और संवेग के मापन में त्रुटि यदि कितनी है, डेल पी है, तो दोनों का जो गुणनफल है, मतलब स्थिति में अनिश्चितता डेल एक्स और संवेग में अनिश्चितता डेल पी, है ना, के गुणनफल का गुणनफल क्या होता है, एच अपॉन में टू पाई या एच कट, इसको अपन क्या बोलेंगे, एच कट के क्या होता है, बराबर होता है। तो यहाँ लिखा है अपन ने क्या, किसी क्षण हाइजेनबर्ग के अनिश्चितता के सिद्धांत के अनुसार क्या होता है, किसी क्षण स्थिति तथा संवेग के मापन में अनिश्चितताओं का गुणनफल एच अपॉन में टू पाई होता है या एच कट के क्या होता है, बराबर होता है, है ना। यदि किसी क्षण स्थिति के मापन में अनिश्चितता कितनी है, डेल एक्स है, और संवेग के मापन में अनिश्चितता कितनी है, डेल पी है, तो दोनों का गुणनफल इस, इस मान से, है ना, स्थिति तथा संवेग के मापन में अनिश्चितताओं का जो गुणनफल होता है डेल एक्स इंटू कितना, डेल पी, ये एच अपॉन में कितना, टू पाई के गुण, टू पाई के क्या होता है, बराबर होता है, या एच कट के बराबर होता है, है ना। जैसे हमने बताया था कि हाइजेनबर्ग का अनिश्चितता सिद्धांत के आधार पर किसी भी गतिमान जो सूक्ष्म कण होता है वो यदि गतिमान हो रहा है और उसकी हमको सूक्ष्म स्तरीय व्याख्या करना है, है ना, तो सूक्ष्म स्तरीय व्याख्या करने के लिए इलेक्ट्रॉन की स्थिति का मापन भी ठीक तरीके से नहीं कर पाएँगे और उसके संवेग का मापन मतलब उसके वेग का मापन भी ठीक तरीके से नहीं कर पाएँगे एक पर्टिकुलर समय पर। तो इन दोनों के जो मापन में त्रुटियाँ है, जैसे डेल एक्स और डेल पी, तो उनके, उनका गुणनफल जो होता है वो क्या होता है, एच अपॉन में टू पाई, जहाँ एच क्या है, प्लांक स्थिरांक है और टू पाई एक नियतांक है, पाई एक नियतांक है उसमें, है ना। तो एच अपॉन में टू पाई के क्या होता है, गुणनफल के बराबर होता है, जिसको अपन एच कट भी बोलते हैं, है ना, एक नियतांक ले लिया, जहाँ एच क्या है, प्लांक नियतांक है और इसकी वैल्यू कितनी होती है, six point six two into ten to power minus thirty four joule into second, ठीक है। अब यहाँ पर क्या, यदि कण की स्थिति के मापन में त्रुटि क्या है, डेल एक्स बहुत अधिक है, तो संवेग के मापन में त्रुटि क्या होगी, डेल पी कम होगी, है ना। मतलब यदि किसी संवेग को यथार्थपूर्वक यदि नापना संभव है, है ना, मतलब डेल पी का मान, डेल पी के मान में त्रुटि कम हो रही है, यहाँ लिखा है अपन ने संवेग के मापन में त्रुटि क्या है, कम है, तो हम कह सकते हैं कि यदि किसी संवेग को यथार्थता से अपन माप कर सकते हैं, उसमें त्रुटि नहीं हो रही है, तो उसकी स्थिति के मापन में त्रुटि अधिक हो रही है, मतलब हम स्थिति का मापन में यथार्थता से मापन कर सकते हैं क्या, नहीं कर सकते। तो स्थिति का मापन जो है वो यथार्थता से नहीं किया जा सकता, है ना। मतलब यदि डेल एक्स का मान अधिक है तो डेल पी का मान कम होगा, है ना, ठीक है। मतलब स्थिति को यदि हम स्थिति को कोई जिसको हम बोलते हैं प्रकाश, उस प्रकाश में इलेक्ट्रॉन की स्थिति को यदि अपन प्रदर्शित कर लेंगे कि इलेक्ट्रॉन यहाँ पर है, तो उसके संवेग को हम प्रदर्शित नहीं कर पाएँगे, ठीक है। और यदि संवेग को प्रदर्शित करना चाहे तो फिर उसकी स्थिति को नहीं प्रदर्शित कर पाएँगे, ठीक है। तो यहाँ पर सेकंड ये लिखा है क्या, उसी का उल्टा, यदि किसी क्षण स्थिति के मापन में त्रुटि डेल एक्स क्या है, अब कम है, पहले अधिक थी, अब क्या है, डेल एक्स बहुत कम है, तो संवेग के मापन में त्रुटि क्या हो जाएगी, डेल पी अब अधिक हो जाएगी, जैसे पहले कम थी। अर्थात यदि किसी संवेग, है ना, यदि किसी किसी स्थिति को यथार्थता, ये कैंसिल हो गया है ना, यदि किसी स्थिति को यथार्थता से मापना संभव है तो संवेग के मापन में यथार्थता, संवेग के मापन को यथार्थता से नहीं किया जा सकता, ठीक है। तो ये क्या हो गया, हाइजेनबर्ग का अनिश्चितता का सिद्धांत होगा, जिसमें स्थिति के मापन में अनिश्चितता डेल एक्स और संवेग के मापन में अनिश्चितता डेल पी, इन दोनों का जो गुणनफल होता है वो एच अपॉन में टू पाई के गुणनफल, एच अपॉन में टू पाई के क्या होता है, बराबर होता है, ठीक है। अब हमें क्या करना है, हाइजेनबर्ग के अनिश्चितता सिद्धांत को प्रूव करना है, है ना, किसके पदों में, ऊर्जा तथा समय के पदों में हाइजेनबर्ग के अनिश्चितता सिद्धांत को क्या करना है, प्रूव करना है। तो हमको पता है हाइजेनबर्ग के अनिश्चितता सिद्धांत के आधार पर क्या होता है कि स्थिति में अनिश्चितता डेल एक्स और संवेग में अनिश्चितता डेल पी, इन दोनों का जो गुणनफल होता है वो क्या होता है, एच अपॉन में टू पाई के बराबर होता है, या जिसको अपन क्या कहते हैं, इक्विवेलेंट होता है किसके, एच कट के, है ना। तो सबसे पहले हमको क्या अनिश्चितता निकालना पड़ेगा, डेल एक्स में डेल एक्स का मान निकालना पड़ेगा, है ना, स्थिति में अनिश्चितता निकालना पड़ेगा और फिर संवेग में अनिश्चितता निकालना पड़ेगा, है ना। तो स्थिति में अनिश्चितता निकालना मतलब दूरी में अनिश्चितता निकालना है। तो यहाँ व्यंजक कौन सा कौन सा लगाएंगे, ये वेग बराबर कितना, दूरी बटे समय से, ठीक है। तो वेग बराबर कितना हो जाएगा, दूरी कितनी होती है डेल एक्स अपॉन में कितना, डेल एक्स अपॉन में कितना, डेल टी, दूरी बटे समय। तो डेल एक्स दूरी होगी और समय कितना होगा डेल टी। तो ये वेग की वैल्यू आ गई। तो यहाँ से डेल एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी फिर, we into कितना डेल टी। ये हमने वैल्यू निकाल ली कितनी, डेल एक्स की वैल्यू निकाल ली। अब डेल पी की वैल्यू निकालना है तो दूसरा कौन सा ले लेंगे, ये गतिज ऊर्जा वाला ले लेंगे, ठीक है। तो गतिज ऊर्जा से निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, ई बराबर गतिज ऊर्जा कितनी होती है, एक बटे दो एम we square होती है। अब यदि उसका परिवर्तन कर दे तो डेल पी, यहाँ एम का परिवर्तन होगा क्या, नहीं होगा, केवल we square का परिवर्तन होगा। तो यहाँ पर एक बटे दो एम तो जैसा का वैसा, वी को अपन we square को अपन क्या कर देंगे, डेल we square कर देंगे। और जब ये क्या डेल वी स्क्वायर का जब हम अवकलन करेंगे तो कितना हो जाएगा, टू we कितना डेल we हो जाएगा। इसका डेल वी स्क्वायर की वैल्यू क्या आ जाएगी, टू we आ जाएगी। और फिर और वी के साथ में करेंगे तो कितना डेल we आ जाएगी। तो यहाँ पर लिखा है अपन ने कितना, टू we into कितना डेल we लिखा हुआ है, है ना। तो अब यहाँ से टू से टू क्या हो जाएगा, ये टू से ये वाला टू कैंसिल हो जाएगा, बचेगा क्या, M V, M V into कितना डेल we, ठीक है। कितना बचेगा, एम we into कितना डेल we. तो डेल ई बराबर कितना हो जाएगा, डेल ई बराबर एम we del we को अपन क्या लिखेंगे, M into del V into कितना वी लिखेंगे, है ना। और एम इंटू डेल we मतलब कितना हो जाए, डेल पी होता है। क्यों, क्योंकि पी बराबर कितना होता है, एम वी होता है। और जब इसमें परिवर्तन करेंगे तो डेल पी बराबर कितना हो जाएगा, एम इंटू कितना डेल we हो जाएगा, ठीक है। तो एम इंटू डेल we को अपन क्या लिख सकते हैं, डेल पी लिख सकते हैं, जो संवेग कहलाएगा उसका। ये संवेग की वैल्यू है, पी बराबर कितना एम वी के रूप में, ठीक है। तो यहाँ पर एम इंटू डेल पी की वैल्यू कितनी लिखी है, डेल we लिखी हुई है, इंटू कितना वी जैसा का वैसा। अब यहाँ से क्या डेल पी इक्वल टू कितना हो जाएगा, डेल ई अपॉन में कितना, डेल पी जैसा का वैसा रखेंगे तो डेल ई अपॉन में कितना हो जाएगा, वी हो जाएगा, ठीक है। तो ये निकल कर आएगी अपनी क्या वैल्यू, डेल पी की वैल्यू निकल कर आएगी, डेल ई इंटू कितना, डेल ई अपॉन में कितना वी। तो अब अपने पास में डेल एक्स की वैल्यू है ऊपर समीकरण एक, और डेल पी की वैल्यू है कितनी, समीकरण दो। ये समीकरण एक और समीकरण दो जो है वो हाइजेनबर्ग के अनिश्चितता सिद्धांत से लगा दो, कितना del x into del P की वैल्यू कितनी हो जाएंगी, is equivalent होगी किसके, डेल एक्स की वैल्यू रख दो कितना समीकरण एक से we into कितना डेल टी, और डेल पी की वैल्यू रखो कितना डेल ई अपॉन में कितना डेल we. अब वी से वी क्या हो जाएगा कैंसिल, तो ये डेल ई इंटू कितना आ गया डेल टी। ये किसके रूप में आया, ऊर्जा और किसके समय के रूप में आ गया। देखो ऊर्जा और समय के पदों में हमने क्या निकाल लिया, del x into del x equal to कितना हो जाएगा डेल ई इंटू कितना डेल टी, और ये किसके इक्विवेलेंट हो जाएगा, ये एच कैट के एच कट के इक्वल हो जाएगा, जिसको अपन एच अपॉन में टू पाई भी बोलते हैं, है ना। तो del E into del T बराबर कितना हो जाएगा एच अपॉन में टू पाई या एच कट के रूप में। ये किसके रूप में निकल कर आ गया, ऊर्जा और उसके समय के पदों में, ठीक है। तो ऊर्जा तथा समय के पदों में हाइजेनबर्ग का अनिश्चितता सिद्धांत ये क्या करता है, प्रदर्शित करता है, है ना। जैसे del x into del P ये किसके रूप में है, स्थिति और संवेग के मापन में अनिश्चितता, वो का गुणनफल क्या है एच अपॉन में टू पाई के बराबर होता है। वैसे ही ऊर्जा तथा समय के मापन में अनिश्चितता, उसकी ऊर्जा का भी मापन ठीक तरीके से नहीं कर सकते और समय का भी मापन ठीक तरीके से नहीं कर सकते कि समय कैसा होगा तो ऊर्जा कैसी होगी, है ना। तो उन दोनों के लिए भी मान जो होता है वो कितना होता है, एच अपॉन में टू पाई के बराबर होता है या एच कट के बराबर होता है, ठीक है। अब इसके पश्चात हमको निकालना है क्या, कोणीय संवेग तथा कोणीय स्थिति के रूप में, किसके रूप में निकालना है। तो अब क्या निकालना है हमको, कोणीय संवेग तथा कोणीय स्थिति के पदों में हाइजेनबर्ग का अनिश्चितता का सिद्धांत प्रदर्शित करना है। जैसे हमने अभी ऊर्जा तथा संवेग के पदों में निकाला, ठीक है, किसके रूप में निकाला, ऊर्जा तथा समय के पदों में, सॉरी, है ना। अब कोणीय संवेग तथा कोणीय स्थिति के पदों में निकालेंगे, है ना। तो पहले कोणीय स्थिति को प्रदर्शित करने के लिए क्या निकालेंगे, कोण बराबर कितना, चाप बटे त्रिज्या। चाप बटे त्रिज्या मतलब चाप क्या हो जाएगी, एक तरीके से डेल एक्स के रूप में हो जाएगी, और कोण कितना हो जाएगा डेल फाई, है ना। डेल फाई बराबर कितना, डेल एक्स अपॉन में कितना, त्रिज्या कितनी है आर, ठीक है। ये कैसा होगा, इसे देख लो, ये एक ले लिया अपन ने गोला, और इसकी त्रिज्या कितनी ले ली यहाँ से, आर त्रिज्या ले ली। अब ये ए से कहाँ पर जा रहा है, बी के रूप में जा रहा है। कितना कोण बनाते हुए, फाई कोण बनाते हुए जा रहा है, है ना। ये आर त्रिज्या है, तो ये एंगल कितना मार रहा है, ये चाप कितना का मार रहा है, यहाँ से यदि अपन रखे तो ये चाप यहाँ से यहाँ तक मारेगा, है ना। ये कितना मानेगा, डेल एक्स के रूप में मारेगा। तो ये चाप हो गया डेल एक्स और त्रिज्या कितनी होगी, आर होगी। तो कोण बराबर चाप बटे त्रिज्या से, तो चाप कितना है, डेल एक्स है और त्रिज्या कितनी है, आर है, ठीक है। ये कोण डेल फाई की वैल्यू आ गई, ओके। तो कोण बराबर कितना आ गया, चाप बटे त्रिज्या से। तो यहाँ पर डेल एक्स की वैल्यू निकालना है, है ना, कोणीय स्थिति की वैल्यू निकालना है। तो क्या हो जाएगा, डेल एक्स बराबर कितना, डेल फाई अपॉन में कितना, डेल फाई इंटू कितना, आर, है ना, ठीक है। क्या हो जाएगा, डेल एक्स बराबर कितना हो जाएगा, डेल फाई इंटू are के रूप में आएगा। तो ये डेल एक्स के रूप में निकाल लिया अपन ने, ये कोणीय स्थिति के रूप में नहीं, ये रेखीय स्थिति है डेल एक्स, कोणीय स्थिति ये हो जाएगी डेल फाई, है ना, उसके पदों में निकालना है हमको। तो कोणीय संवेग तथा रेखीय संवेग में अब संबंध क्या होता है, कोणीय संवेग बराबर होता है रेखीय संवेग गुना कितना, त्रिज्या, ठीक है। तो कोणीय संवेग को हम क्या ले लेते हैं, कोणीय संवेग को ले लेंगे क्या, डेल जे ले लेंगे, रेखीय संवेग को डेल पी ले लेते हैं, त्रिज्या को क्या ले लेते हैं, आर ले लेते हैं। तो डेल पी इक्वल टू कितना हो जाएगा, डेल पी बराबर कितना हो जाएगा, डेल जे अपॉन में कितना, आर. यहाँ से डेल पी और डेल एक्स की वैल्यू कहाँ रखेंगे, हाइजेनबर्ग का अनिश्चितता सिद्धांत के आधार पर रख देंगे। तो डेल एक्स की वैल्यू, डेल एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएंगे, डेल फाई इंटू कितना, डेल आर, ये समीकरण एक से लिखा हुआ है। डेल एक्स इक्वल टू कितना, del phi into R, sorry into कितना हो जाएगा, डेल पी की वैल्यू क्या हो जाएगी, डेल जे अपॉन में कितना, आर, समीकरण दो से, है ना, समीकरण किससे, दो से। यहाँ से आर से आर क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, तो डेल फाई इंटू कितना आ गया, डेल जे आ गया। तो ये क्या है, हाइजेनबर्ग का अनिश्चितता सिद्धांत के आधार पर उसके संवेग स्थिति में और संवेग में परिवर्तन, है ना, संवेग तथा क्या स्थिति में जो मापन में जो अनिश्चितता होती है उनका गुणनफल क्या हो रहा है यहाँ पर, ये उसके कोणीय स्थिति और ये उसका क्या डेल जे क्या है, उसका कोणीय संवेग के मापन में अनिश्चितताओं की त्रुटि के गुणनफल के क्या हो रहा है, बराबर हो रहा है। और ये भी कितना होगा, एच अपॉन में टू पाई के बराबर होगा या एच कट के बराबर होगा, किसके बराबर होगा, एच कट के बराबर होगा, ठीक है। तो यहाँ से हमने ये भी निकाल लिया क्या, कोणीय संवेग और क्या कोणीय स्थिति के पदों में, है ना, क्या निकाल लिया, हाइजेनबर्ग का अनिश्चितता का सिद्धांत निकाल लिया, ठीक है। तो यदि हम बात करते हैं किसके लिए, किसके लिए बात करते हैं, हाइजेनबर्ग का अनिश्चितता सिद्धांत की बात करते हैं, तो शॉर्ट में क्या होगा, यदि हम कोणीय या सॉरी हम क्या करें, स्थिति के मापन में अनिश्चितता और संवेग के मापन में जो अनिश्चितता की बात करते हैं तो उनका गुणनफल कितना होता है, एच अपॉन में टू पाई के बराबर होता है, या इसको इक्विवेलेंट लेंगे एच कट के बराबर। ये किसके रूप में है, स्थिति और संवेग के मापन में अनिश्चितता। और इसी को हम क्या ऊर्जा के मापन डेल ई और समय के लिए भी हम ले सकते हैं, कितना एच अपॉन में कितना two pi is equal to कितना एच कट के रूप में। और इसको हम ले सकते हैं कोणीय स्थिति और कोणीय संवेग के मापन में अनिश्चितता, ये भी क्या होगी एच अपॉन में टू पाई बराबर एच कट के रूप में होगी। तो ये तीनों जो सूत्र है यह हाइजेनबर्ग के अनिश्चितता सिद्धांत को प्रदर्शित करते हैं। ठीक है, क्लियर। तो किसी गतिमान कण है उसकी स्थिति जिस जिसको अपन सूक्ष्म स्तरीय व्याख्या करेंगे तो स्थिति कौन सी होगी, डेल एक्स, और संवेग क्या होगा, डेल पी के मापन में अनिश्चितताओं का गुणनफल क्या होता है, एच अपॉन में टू पाई के बराबर होता है। और इसी के आधार पर हम इसको ऊर्जा और समय के पदों में व्यक्त कर रहे हैं हाइजेनबर्ग के अनिश्चितता के सिद्धांत को, है ना। तो ऊर्जा और समय के मापन में अनिश्चितताओं का गुणनफल जो होता है, है ना, वो क्या होता है, एच अपॉन में टू पाई के बराबर होता है। वैसे ही इसी को हम प्रदर्शित कर रहे हैं कोणीय स्थिति और कोणीय संवेग के पदों में प्रदर्शित कर रहे हैं। तो इनका भी गुणनफल, इनके मापन में त्रुटियों या अनिश्चितताओं का गुणनफल वो भी क्या होता है, एच अपॉन में टू पाई के क्या होता है, बराबर होता है, जिसको अपन क्या बोलेंगे, एच कट के बराबर होता है। तो ये तीनों जो मान है एक दो और ये तीन, ये तीनों हाइजेनबर्ग के अनिश्चितता सिद्धांत को क्या करते हैं, प्रूव करते हैं। Okay, thank you.